प्लान जो हम अब फॉलो करने वाले हैं, ठीक है, आफ्टर टुडे, आज के बाद, मतलब आज के दिन के बाद में आपके एक एक लेक्चर मेरे ख्याल से एक एक लेक्चर बच जाएगा, ध्यान सुनिएगा please, of AOD and 3D geometry. हाँ, जैसे आज के बाद में एक लेक्चर और चाहिएगा मुझे एओडी कंप्लीट करने के लिए और, अ, 3D ज्योमेट्री भी कंप्लीट करने के लिए आज के रात के लेक्चर के बाद में एक लेक्चर और लगेगा, ठीक है। और इसके बाद में सर हमारा जो बचता है वो है क्या, stats, mathematical reasoning and HD, height and distance, ठीक है। जो टॉपिक्स मैंने आपको अभी ऑनलाइन में नहीं पढ़ाए हैं प्रॉपरली या फिर पढ़ाए ही नहीं ऑब्वियसली प्रॉपरली, क्या indefinite integration, definite integration, area जिसको आप एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स भी बोलते हैं, एंड डिफरेंशियल इक्वेशंस, ठीक है। तो इतना आपका काम कंप्लीट हो जाएगा बिफोर जेईई मेंस, ठीक है जी। ये वाले चार चैप्टर्स आपके रहने, अच्छा इसमें प्रोबेबिलिटी भी बच गया, हाँ प्रोबेबिलिटी भी बच गया और एसओटी भी बच गया, सॉल्यूशंस ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, हाँ ना, बिल्कुल सही, solutions of triangle and probability. अरे यार एक लास्ट में ले देखें, एक ये कौन छोड़ गया बे, एचडीवी, ये भी बच गया, ठीक है, घबराओ मत। नाउ ये वाली चीज जो है मैंने आपको बोला था, if you want to cover then it you can cover it from last year मंजिल, लास्ट ईयर वाले मंजिल से आप कवर कर सकते हैं। सर्च कर लीजिएगा प्रोबेबिलिटी बाय सचिन सर, आपको मिल जाएगा लेक्चर यूट्यूब पे, अपने जेई वाला चैनल पे, तो वहां से आप कवर कर सकते हैं। जो अभी आपको रिक्वायर्ड है that is more than sufficient, इसमें पढ़ाया गया है, आपके सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे जेईई मेंस के, ठीक है। हाँ, तो आप ये वाला कवर कर सकते हैं। बट मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जो आपका सोचने का तरीका, सोचने का तरीका वो ये होना चाहिए कि जो हमने पढ़ लिया है अब इसको समेटा जाए, इसकी रिवीजन की जाए, समझ में आया? बट टाइम नहीं है तो बिल्कुल आप मत ध्यान दीजिए इस चीज़ पे। मैं नहीं चाहता हूं कि आप इनको कवर करने के चक्कर में जो आपने ऑलरेडी कवर कर रखा है आप उसका नुकसान कर बैठे, समझ में आया? अभी आपको फॉर्मूले रिवाइज करने हैं, अपने आप के लिए टाइम स्पेंड करना है, ठीक है। <clears throat> आज हमारी जो तारीख है वो आप बोल सकते हो फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी होगी। ध्यान सुनिए, डेट वाइज मैं आपको प्लान बता दूं। फोर्टीन्थ जैन है आज, कल फिफ्टींथ जैन है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, कब से पेपर स्टार्ट है? इक्कीस एंड बाईस, ट्वेंटी सेकेंड, ठीक है। मेरे ख्याल से तेईस तारीख से पेपर स्टार्ट है ना। बी टेक, बी टेक वालों के, बी आर्क और बी प्लानिंग वालों के मत बताना भैया, है ना। तेईस से शुरू है या चौबीस से? ट्वेंटी फोर, अच्छा ठीक है, तो तेईस एक हमारे पास दिन और है।
ठीक है, अब आपके यहाँ शिफ्ट के जो जो पेपर है उस हिसाब से आज के तो आपके पास लेक्चर आने वाले हैं, कल आपके पास मैथमेटिकल रीजनिंग आ जाएगा जी कल। हाँ मैथमेटिकल रीजनिंग होगा, हाँ बिल्कुल पूरा पढ़ाया गया है। 2022 के जो पी वाई क्यूज हैं वो भी करवाए गए हैं, तो आप बिल्कुल घबराइएगा मत, सारा इसको आपको पॉजिटिवली अटेंड करना है, ठीक है। You should attend this lecture, है ना। और अगर आपका इस दिन कोई पेपर भी है, टेस्ट भी है, तो टेस्ट आप पॉजिटिवली अटेम्प्ट कीजिए। उसके बाद में बात आती है सर 16 जनवरी की। 16 जनवरी को हम लोग स्टैटिस्टिक्स, इन दो दिनों में हम statistics and mathematical reasoning cover करने वाले हैं, समझ में आया, है ना। उसके बाद में जैसा कि मैंने आपको बोला कि मेरा एक एक लेक्चर रह जाएगा, तो वो मैं आपको करवाऊंगा 17 जनवरी को, ठीक है। एओडी का एक लेक्चर और थ्री डी का भी एक लेक्चर, ये दोनों लेक्चर्स मैं लेने वाला हूं सेवनटीन्थ जनवरी को। इसके बाद में यहां से लेके यहां तक आपका ब्रेक है। इस ब्रेक में आपको क्या करना है sir, formula revisions, formula revisions या फिर रिवीजन जो भी आपने पढ़ लिया है, टेस्ट अटेम्प्टिंग, टेस्ट पेपर देने हैं आपको, और एक मैं आपके लिए अपलोड करवाने वाला हूं, दैट इज फाइनल 50 की शीट, बोला था कल, फाइनल 50 की शीट। आपको ये सब काम करना है इन दिनों में, समझ गए? हाँ, फॉर्मूला रिवीजन बोल दो, रिवीजन बोल दो, क्लास नोट्स रिवीजन बोल दीजिए, जो भी, ये वाली चीज। अपने आप को कूल, काम एंड कंपोज रखते हुए इन दिनों में आपको एफिशिएंसी निकाल के लानी है, ठीक है। हाँ, हाइट एंड डिस्टेंस बता तो दिया बेटा, हाइट एंड डिस्टेंस बेसिकली कोई टॉपिक है नहीं, बट हाँ इसके साथ, इनके साथ ये सारा कवर हो जाएगा, घबराइए मत। और ये हम कवर करने वाले हैं इन इतने दिनों में। 17 तारीख तक हम ऐसे समझो कि थ्योरी और ये चीजें कवर कर लेंगे सारी की सारी, समझ गए मेरी बात? हाँ, थ्री डी की आज भी, थ्री डी की आज भी क्लास है बेटा, आज भी मैं कोशिश करूंगा कि कवर, कवर करवा दूं, बट हाँ this is from my side कि मैंने आपको ब्रेक दिया कितने दिन का, 3 और 3 6 दिन का। This is more than sufficient for yourself. Please पढ़ाई कीजिएगा, फॉर्मूला रिवीजन कीजिएगा, और इन दिनों में वही चीज आप पढ़िएगा जो आपको ऑलरेडी आती है, उसके फॉर्मूले देखिएगा। किसी नई चीज को स्टार्ट करने का बिल्कुल मत सोचना, समझ में आया? किसी भी नई चीज को स्टार्ट करने का बिल्कुल मत सोचना। कितने लोग आप इनमें से ये भी बोलते हो कि सर आप इसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स की लिस्ट भी दे देना, मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स की लिस्ट। काम तुम लोगों के लिए बड़ा जोरों शोरों से किया जा रहा है बेटा, जो जो तुम सोच सकते हो सब चीजें आपके लिए हैं। मोस्ट एक्सपेक्टेड लिस्ट।
मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स की लिस्ट भी मैं आपको दे दूंगा, बट अभी नहीं, अभी नहीं। फिर से मेरे साथ ये प्लीज एक भी कमेंट नहीं मिलना चाहिए, कब आएगी सर ये लिस्ट, पहले यहां तक पहुंच। अभी दे दूंगा ना तो तू ये सब छोड़कर इसके पीछे भाग जाएगा। And this is most expected list, मतलब कि आपको ये टॉपिक्स तो हर हालत में, हर हालत में रिवाइज करने ही है, रिवाइज करने हैं। समझ में आएगा नहीं समझ में? हर हालत में आपको रिवाइज करने हैं। हाँ, इसको मैं कोशिश करूंगा सत्रह जनवरी को देने की या फिर अठारह। इन्हीं दोनों दिन में मैं ये वाली चीज आपके लिए पोस्ट करवा दूंगा और इन्हीं दोनों दिन में मैं ये वाली चीज भी पोस्ट कर दूंगा ऐप पर, घबराइएगा बिल्कुल मत। इनफैक्ट जब वो चीज लेके आऊंगा तो मैं ऐसे एक लाइव इंटरेक्शन रखूंगा, सारी चीजें आपको बताऊंगा कि क्या क्या करने वाला है, घबराइएगा नहीं। बेटा ये मत बोलो यार कि थ्री डी आज खत्म हो सकता है कि नहीं। I will try my level best कि थ्री डी मैं आज खत्म कर दूं। दो दिन का मैं आपको टारगेट दे रहा हूं, पंद्रह और सोलह जनवरी, ध्यान रखिएगा प्लीज। आपको मैथमेटिकल रीजनिंग, स्टैटिस्टिक्स और हाइट एंड डिस्टेंस कवर करना है, ठीक है। तो ये हमारा गेम प्लान है, समझ में आ गया आपको? कोई डाउट है तो जल्दी से पूछिए प्लीज। हाँ बेटा कोशिश कर लूंगा थ्री डी एक्सटेंड करके खत्म करने की, बात खत्म हो गई है, आगे बढ़े। What is final fifty sheet? पुराने सालों के जेईई मेंस के पैटर्न को देखते हुए यह पता किया गया कि उन्होंने किस चैप्टर में से एक सवाल या एक टॉपिक को रिपीटेडली पूछा है, तो उसके एक सवालों की लिस्ट तैयार की गई है। समझ में आया? सवालों की लिस्ट तैयार की गई है, वो पचास सवाल हैं। वो पचास सवाल आपको वो सवाल की तरह तो मिलेंगे ही मिलेंगे, उनका जो टॉपिक होगा, मान लो एक सवाल आता है हमारे पास, लेट्स से एक, एक, एक सवाल दे रखा है जिसमें हमें रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव पता करना है रिलेशन। तो आप क्या करेंगे, वो सवाल का टॉपिक समझ में आ गया, टाइप्स ऑफ रिलेशंस, जाइए अपनी नोटबुक में पढ़िए और उस सवाल को अटेम्प्ट कीजिए। टॉपिक भी रिवाइज हो गया, ये सवाल भी सॉल्व हो गया। अगले सवाल पे गए, सर हमें मिला लिमिट का सवाल जिसमें finding unknown if limit is given, ये सवाल सॉल्व कीजिए, साथ में इसका टॉपिक भी पढ़िए। तो मोस्ट रिपीटेड फिफ्टी क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूं। इसका अमाउंट मैं चाहकर बढ़ाकर पांच सौ भी कर सकता था, हजार भी कर सकता हूं, बट नहीं जी, कट शॉर्ट रखा है, इतना रखा है कि आप कर पाए। मैं इसमें हजार सवाल डाल देता, तुम्हारे सामने रख देता, बोले सर ऐसे क्यों काम करते हो जो हम कर ही ना चाहें। तो ये वाला एंड ये वाला वो पार्ट है जो आपको देख लेना चाहिए, समझ में आया? आया ना? मतलब इनको अवॉइड नहीं करना चाहिए। This is necessary but not sufficient. Mathematical भाषा में समझाऊं तो दिस इज नेसेसरी, जरूरी है, बट यही पर्याप्त नहीं है। पर्याप्त के लिए सर आपने जो इतना एक साल में या फिर हमारा जब कोर्स स्टार्ट हुआ था तब से हम पढ़ रहे हैं, वो पर्याप्त है। समझ में आया?